नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि सिर्फ 7 दिन हल्दी वाला दूध पीने से जो फायदे होंगे वो आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने REMEDY UPDATES चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आज हम आपको दूध में हल्दी मिलाकर पीने से होने वाले फायदों के बारे में बताएंगे। भारत में हल्दी हर रसोई में पाई जाती है। हल्दी को हम एक मसाले के रूप में काम लेते हैं, लेकिन हम यह नहीं जानते कि अगर हल्दी को दूध में डालकर पीने से यह औषधि के रूप में भी काम करती है। सिर्फ 7 दिन दूध में हल्दी मिलाकर पीने से जो होगा आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। आयुर्वेद में हल्दी को सबसे बेहतरीन नेचुरल एंटीबायोटिक माना गया है, इसलिए यह स्किन, पेट और शरीर के कई रोगों को ठीक करती है। हल्दी के पौधे से मिलने वाली इसकी गांठें ही नहीं बल्कि इसके पत्ते भी बहुत उपयोगी होते हैं। ये तो हुई बात हल्दी के गुणों की। इसी प्रकार दूध भी प्राकृतिक प्रतिजैविक है। यह शरीर के प्राकृतिक संक्रमण पर रोक लगा देता है। हल्दी व दूध दोनों ही गुणकारी हैं, लेकिन अगर इन्हें एक साथ मिलाकर लिया जाए तो इसके फायदे दुगने हो जाते हैं। इन्हें एक साथ पीने से यह कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दूर कर देता है। हल्दी दूध के गुणों के कारण इसे गोल्डन मिल्क भी कहा जाता है। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसके गुणों के बारे में। रोजाना हल्दी वाला दूध लेने से शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम मिलता है। हड्डियां स्वस्थ और मजबूत होती हैं। यह ऑस्टियोपोरोसिस के मरीजों को राहत पहुंचाता है। हल्दी वाले दूध को गठिया के निदान और रूमेटॉइड गठिया के कारण सूजन के उपचार के लिए भी उपयोग में लिया जाता है। यह जोड़ों और पेशियों को लचीला बनाकर दर्द को कम करने में भी सहायक होता है। हल्दी वाले दूध के सेवन से कान दर्द जैसी कई समस्याओं में भी आराम मिलता है। इससे शरीर का रक्त संचार बढ़ जाता है, जिससे दर्द में तेजी से आराम आता है। रोजाना हल्दी वाला दूध पीने से चेहरा चमकने लगता है। रुई के फाहे को हल्दी वाले दूध में भिगोकर इस दूध को चेहरे पर लगाएं। इससे त्वचा की लाली और चकत्ते कम होंगे, साथ ही चेहरे पर निखार और चमक आएगी। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार हल्दी को ब्लड प्यूरिफायर माना गया है। यह शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को मजबूत करता है। यह रक्त को पतला करने वाला और लिम्फ तंत्र को और रक्त वाहिकाओं को की गंदगी को साफ करने वाला होता है। ये मोटापे को भी घटाता है। रोजाना एक गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर लेने से शरीर सुडौल हो जाता है। दरअसल गुनगुने दूध के साथ हल्दी का सेवन करने से शरीर में जमा फैट्स घटता है। इसमें उपस्थित कैल्शियम और अन्य तत्व सेहतमंद तरीके से वेट लॉस करने में मददगार हैं। हल्दी वाला दूध लीवर को मजबूत बनाता है। यह लीवर से संबंधित बीमारियों से शरीर की रक्षा करता है और लिम्फ तंत्र को साफ करता है।
हल्दी वाले दूध के एंटीबायोटिक गुण के कारण सर्दी खांसी में एक कारगर दवा का काम करता है। हल्दी वाला दूध मुक्त रेडिकल्स से लड़ने वाले एंटीऑक्सीडेंट का बेहतरीन स्रोत है। इससे कई बीमारियां ठीक हो जाती हैं और इसको खांसी में भी आराम मिलता है दोस्तों। तो इसके लिए आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, आपके रसोई में ही सामान मिलता है, आपके घर में दूध भी होता है, हल्दी भी है। इसको मिलाकर इसका सेवन करें और अपने शरीर को स्वस्थ बनाएं और इन सब रोगों से छुटकारा पाएं दोस्तों। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल REMEDY UPDATES को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।